हेलो फ्रेंड्स कुपिंग क्लासेज में आपका स्वागत है मैं हुएक्ता अगरवाल आज हम मेटी सेम्या बनानी सीखेंगे मेटी सेम्या को कुछ लोग मेटे जो भी बोलते हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हमें चाहिए सेम्या, चीनी और यह घी मैने पांच sicher चीनी लिए यह और पानी और मैने अपनी कड़ाई गरम कर लिए अब मैं इसमे सबसे पढ़े घी ढालूँए 2 tablespoon घी डालूँ मैं सबसे पहले आपने सेव्यों को रोस्ट करना नहीं है जाए तो मार्केट में रोस्टीड में विल्ति है वो भी अपले के आ सकते हैं या पिर आप घर पे भी रोस्ट कर सकते हैं उसको मेरा घी गरम हो गया है, मैं इसमें सहीमें डालू नी इसको हमें गोल्डन राउन होने तक और प्राई करना है अगर आपने हमारा चैनल अगर तक सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब कर लिजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर लिजेगा जिसे क्या होगा फुचर में अगर हम कोई भी वीडियो बनाएंगे सबसे पहले आपके बस आईगी और अगर आप हमसे कोई और डिश बनवाना सीखना चाहते हैं तो हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा हम वो बनाने की पूरी कोशिश करेंगे इसको प्राई होने में कम से कम 2-3 मिनिट लगेगी गोल्डन बाउन होने तक हमें इसको रोस्ट करना है तो काईस जैसे कि आप देख सकते हैं यह रोस्ट हो गए है गोल्डन बाउन हो गए है अब मैं इसमें शुगर एड कर ली जिए मैंने वन एक बाउल जोई में वन फोर बाउल चीनी लिए आप इसको क्वांटेटी कम जादा भी कर सकते हैं अभी शुगर को इसमें अच्छ हो जाए बस और पानी में एक पानी बोईल होने के बाद हमें इसे प्लेट से ढग देना है और इसकी गैस को भी हमें सिम कर देना है सिम गैस पर यह अच्छे पकेंगे जैसे के आपको पता है जो ही बहुत है आप अपने बच्चों को भी दे सकते हैं सुगर मॉर्निंग में आप लीजी इनको ब्रेकफास्ट में दूद के साथ आप बहुत टेस्टी लगते हैं तो जैसे के आप देख सकते हैं पानी बोईल हो गया है अब मैं इस पे प्लेट कम से कम चार से पांच मिनट लगेगी पानी एकदम सूप जाएगा तब तक हमें इसको बॉल होने देना है तो फ्रेंट जैसर की चार से पांच मिनट हो गया है अब हम इसको देखते हैं तो आप देखिए पानी बिल्कु शूप गया है और यह बनकर तयार हो गई है यह देखिए फ्रेंड्स खाने में बहुत अच्छी लगती है और जैसे कि बहुत हेल्दी होती है आप अपने बच्चों को दे सकते हैं खुद भी लग सकते हैं अगर आपको वारी वीडियो पसंद आई हो तो उसे लाइक और शेयर तरह ना भूलिएगा तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में थेंक्यू